में सुधा नौले नीमस से मेरे क्या है कि एड़ी की हड़ी बढ़ चुकी थी और मैंने नीमस भी दो-चार डॉक्टर से ओपीनियन वगेरा टेटमेंट करवाया उसके बाद मैं बिलवाडा गई मैं उसके बाद फिर वहां भी मेरे को आपरेशन के लिए बोला गया टेटमें पर्ण भी करवाया मैंने लेकिन वह लास्ट में उपरेशन के लिए ही सजेस्ट करा गया और हमको क्या क्यांकि पेपर्स दुआरा जनकारी हुई नीमस में पेपर में आया सेम सा फिटिल का तो हमने सर्च करा उसके बाद सेमसा प्योंशे हैं और उसके बाद हमको यहां से opinion मिली, डॉक्टर पार्थ पारेक करके हैं, वो foot ankle के ही specialist हम उनसे मिलें, उन्होंने भी हमको यही बोलाए कि आप operation ही करवाना पड़ेगा, treatment एक महीने का भी दे सकता हूँ, लेकिन आपको उससे कुछ फर्क नहीं मिलेगा कि total आपको operation के लिए suggest कि मिलेगा गया है, हमने फिर उनसे यह डी permission उसके बाद मेरा operation हुआ, हमको उनका nature वगेरा उनने हमको अच्छे से guide करा, इससे हम बहुत संतुस्ट हुए, फिर हमने operation के लिए तैयार हो गए, मेरा operation भी अच्छे से हुआ, सब कुछ उनका nature भी हमको बहुत अच्छा लगा, सेरेटी वगेरा अच्छे से, स्टाफ वगेरा बराबर अच्छे से करते हैं, और हम पार्थ फारेक सर के बहुत आबारी हैं, उनने मेरा अच्छे से operation करा है, मेरा नाम डॉक्टर पार्थ पारेक है, मैं fellowship trained orthopedic foot and ankle surgeon हूँ, और मैं Sims hospital में full time की तरह काम करता हूँ, सुधा ना से तब दिक्कतारी थी, तो उनको ये problem था, कि उनकी जो heel की हड़ी है, वो बढ़ गई थी, और उसके वज़े से जबी-जबी वो चल रहे थे, वो heel की हड़ी उनके पाव में दिक्कतारी थी, वो बहुत परेशान हुए, एक-दो जगा उन्होंने दिखाया भी, और फिर Sims hospital में आये, और मेरे से उन्होंने बाते की, she got convinced और हमने operation किया, उसमें हमने जो heel की हड़ी है, वो निकाल दी और उसके बाद उनको relief मिला, दो महीने हो चुके हैं अब, and she is very well, वो बहुत ही प्रसंद्न है, और इस तरीके से इसको haglans deformity कहा जाता है, so heel की दिक्कते होती है, ज जो patient तीन या चार सार से हैरान हो रहा है, वो करीबन साथ से दस दिन में pain free walking कर सकते हैं, तो इस हिसाब से painless movement and getting back to your feet का principle यूज करके हम यहाँ पर operate कर रहे हैं